वेलकम बैक वन्स अगें ऑन माई चैनल मैं हूँ आपकी दोस्के लोग और आज के इस वीडियो में अपके साथ शेयर करने वाले ही ओली वाल के बहुत सारे फायदे जितना इसका फायदा हमारे हैर के लिए होता है उससे कई गुना ज्यादा इसका फायदा हमारे फेस के सबसे पहले नमर के जो मैं बैफिट सेयर कर रहे हूं इस ये आपका जो है जो एंटी एजिंग होता है इसके लिए हमने सबसे पहले है एक चमच अलिव और इसके लिए एक चमच हमें चाहिए होगा आलवेरा जल मार्किट को अलवेरा जेली आपको इससी भी ग्रोशरी और यह बहुत ही अच्छा है, pure transparent है, कोई भी smell वारा, कोई भी जिसमें smell मगरा होती है, जिसमें मिलावट वो बिल्कुल यूज ना करें, और अगर पास इससे better option है, तो आपके पास अगर घर में Elveria का पौधा है, तो वो better होगा दोस्तों, उससे और भी बढ़िया स्कीन होता अगर आपकी जो एज 30 है, तो बहुत ही 20 के दिखोगे, 40 है तो 30 के दिखोगे, बहुत ही बहतरी नापका यह वाला नुस्खा है, कुछ नहीं सिर्फ हमने दो चीज इसमें मिलाया है, और इसके साथ हमें लिया है, इसमें Elveria Gel, इन दोनों को मिला करके, और आपको फेस में इसको अपलाई करना है रात में दोस्तों, सोने के पहले यह वाला क्रीम जैसा बना के, किसी भी डबे बगरा में बंद करके रख सकते हैं फ्रीज में, और सोने के पहले इसको आपको पूरे फेस में अच्छे से 5-10 मेर तक मसाज करें, इससे आपका फेस बहुत ही ज्यादा बिल्कुल बच्चा जैसा दिखेगा, बिल्कुल भी फटी भी नीड है कि एडिया आपकी बहुत ही जल्दी हील होगी, अगर फटी भी भी है तो इस वाले को आपको रात में जैसे आप फेस में लगा के सोगे, उसी तरह किसे आपको पैरों कच्छे से दो करके और अपने कि एडियूप इसको लगा के सोजाओ, आपका पैरिक्टम बिल्कुल सुंदर और मुलायम और खुबसत रहेगा, तिसरा नुसका हम बना रहे हैं, यह बहुत ही बढ़िया और एफेक्टिवली आपको काम करेगा दोस्तों, इसके लिए हमने लिया है, यह हमारा हनी है, हनी क करके दोस्तों आपको अखैसे से अपलाई करना है, यह दोस्तों चेंग अफेक्टम को सोजब शीचे antigo का कि ऍहतें, इससे सभी चीजों को काई कन्ट्रूल करके रहता है थैली हमेशा आपने अश्जात कर सकते इसतरहBesel को इसो संख्यों कर सकते हैं कि इसाने वनश्छा आ अब को दोस्तों को लगाना है यहां पर आपको फटीवेश जी है जयासे की बहुत ज्यादा पूरे पाने से फ्रेस के पोर्स ओपन होगे जिसके आपकी छोह ही जोह हो कर लेना है इस तरह के से हनी और ऑली बाल कर्बिशन त्यार किजिए और फिर अपने फेस पर अपलाइ करके उसको गरम पाने से स्टीम करिए और इसके बाद आपको गरम पाने से दोलेना है बहुत ही खुम्सटाथ चोफटनलाइम हो जाएगा दोस्तों ऊसके बात कगजी नुस्का है यह बहुत ही बहत ही तुस्तों आज हमारा चॉठे नंबर का यह यह डियायवीर या निकिन उसका है यह हमारा निम्भू लीन है हमने लगवग आधा को निम्भू करस लेना है दोस्तों को पता होगा कितना एफेक्टिबली होता है हमारे फेस के लिए हो या फिर आपके बाल के लिए हो बहुत ही बैतरिन होता है आपके बालों को जितना अच्छा बनाता है आपके फेस को भी यह बहुत ही अच्छा होता है क्योंकि इसके अंदर भरपूर मात्रा में वीटमीन के लिए अगर आपके माइस वगरा है जैसे कि आफटर दिलिवरी के बाद बहुत जादा स्ट्रेच माइस वगरा हो जाते हैं तो घर का यह वला नुस्खाब जरूर्ट राइक जहां पर भी आपको प्लाइक किजिए तिन में आप इसको दो बार जरूर्द राइक करिए जब तक आपको पुड़ा बॉड़ी इसको अपने हाथों से मसाज देना है इसी तरह किसे अपने स्कीन पर फेस पर लगाए तापका स्कीन आपका जो स्कीन है वो ग्लो करेगा और आपका स्कीन जो है ना बहुत ही बढ़िया और खुपश्रत हो जाएगा दोस्तों और लगा नेक्स्ट लैस्ट के और छलते हैं नेक्स्ट हैक्स में लिए है यह जो की बिल्कुल ट्रांसपेरेंट ऐसके अंदर की सपर कोई यह कोई स्मैल वगरा है तो इसी तरह के आपको भी इल्वेरा जेल मार्केट चलेडर अग्रा आप मार्केट से नहीं लेपाऊँगे तो बा इवान 400 करके मिल जाएगा यह विटमिन E की कैपसुल जो दोस्तों आपके स्कीन को जवान और खुबसत बनाएगा और साथ के साथ ही आपके स्कीन से पिग्मेंटेशन वगरा को दूर करता है यह हमारे स्कीन के लिए अच्छा होता है वैसे हमारे हैर को भी बहुत ही अच्छ बना रहे हैं अगर आपको ज्यादा बना करके रखना है एक सब्सक्राइब कर दिन के लिए और इसको आपको लगाना है रात में नाइट क्रीम के जासा लगाईए पूरे फेस पे स्कीन पे यह जो है आपके स्कीन को जहां बहुत ही सॉफ्ट रमाइन करके रखेगा आपके यह उसके उपर लगा के रखेगा तो बहुत ही साफ हो जाएगा उसके साथ साथ कई होधोर करी ना है वह अच्छे से साथ हो कालगा दाक में skirm करेंगा पैम तो या जो ट्वल एयक काम करता यह पूरे स्कीन लगा लेना है और कोशिश करें कि रात में लगा है रात में क्या होता आपका चुहरा बहुत लाइब टाइम तक जो है धूल में तीन ही जमती है इसलिए बहुत इफेक्टिम भी काम करता है और सुबहर में अगर आपने हाथी उन्हाने के बाद भाद भी एजी क्रीम की तरह इसको अपलाई करना है आपके स्कीन से जितने प्रॉब्लम से वह सब के सब दूर हो जाएगी उसके बाद यह नुसका मैं बता रही हूं अपने मेकप ब्रश वेगरा अकसर होता है अकसर मेकप करने के बाद हमारा ब्रश जो है गंदा हो जाता है और साफ करने के लिए हमें बहुत ही जादा परिशानी होती है तो कोई लेनी की बात नहीं है आपके पास ऑलीवाइल ले दिश्याइब को यह बहुत ही अच्छा ऑलीवाइल है बहुत ही ब्रश जरूर करें ब्रश बिशिक साफ रहेगा उसके चांड-ब तक अगर आप मेकप करते हैं मेकप करने के ब भी। लोट तो इस तरह से दोस्तों आपको बहुत ही बढ़ना आपको मैंने आज ऑली वल का इस्तिमाल रए उसके अगर आपका घ्य। बहुत ही जादा ड्राइ है आपके हाँ कोनी या फिर आपकी पैरों की जह नीज विगरा बहुत ज़ादा रखे कि अचizar है बच्छों की करते हैं बच्छों की हमाली करते हैं क्योंकि 48 ब squeezed कर आपjang को बहुत जदा हेल्दी और हड्डियों को मजबूत करता है इसके साथ अगर आपके बैक पीन होते हैं नेक में दर्द होता है इसके लिए अपको अस्तिमाल कर सकते हैं और वेस्ट ऑलिवल मैं आपको सब्सक्राइब करें भी और बहुत सारे होम रिमेडिस में भी दोस्तों आप ज़रूर ट्राइब करिएगा बहुत ही काम करेगा दोस्तों बैक पेन हो या फिर अपने फेस के रिंकल स्विंपस को हटाना हो या फिर आपको फटी हुए एरियों को सही करना हो इस तरीके से आप जो है किसी तरीके से जिसानों ऑलिवाल इस्तमाल कर सकते हैं कि दे दोस्तों आज का वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और अगर आज कभी आपको अच्छा लगे है एल्फो लगे तुस वीडियो को जाद़ जादा श्यार की दे दोस्तों के साथ और वी एस इंटरसी विश्टेश देखा चाहते हमारे चैनल को सब्स्राइब क कि दे दोस्तों कि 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 दोस्त